Hello friends, welcome back to Lovely's Rasoi. तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं nimbu ka achar. तो नींबू का अचार सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। तो ये अचार आज हम खट्टा मीठा तीखा बना करके तैयार करेंगे। तो ये पराठा पूड़ी से बहुत ही टेस्टी लगता है। तो रेसिपी हमारी अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही ईजी है रेसिपी। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ले लिया है नींबू। तो नींबू मैंने बड़ा-बड़ा देख करके और साफ़ सुथरा एकदम पीला नींबू आपको लेना है, हरा नींबू यहाँ पे नहीं लेना है। और इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो वजन कहें तो एक किलो नींबू मैंने यहाँ पे लिया है। और चलिए अब हमको क्या करना है, नींबू को थोड़ा सा ऊपर से जो गंदगी होती है उसको भी साफ़ कर लेना। तो यहाँ पे मैंने लिया था गर्म पानी और इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया और जितने नींबू हैं सभी हम इस पानी में डाल देंगे और एक दो मिनट के लिए हम पड़ा रहने देंगे। उसके बाद चलिए इस तरह से हमको हाथ से इसको रफ करके और अच्छे से नींबू को धो लेना है। तो हल्का सा हम मलते जाएंगे और नींबू को निकालते जाएंगे पानी से, ताकि जो भी डस्ट वगैरह इसमें होगी तो अच्छे से ये साफ़ हो जाएगी और नींबू हमारा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो चलिए सभी नींबू को हम इसी तरह से धो धो कर और अच्छे से इसको निकाल लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने सभी नींबू को निकाल लिया और अब कोई कपड़ा आपको ले लेना है कॉटन का और उससे एक एक करके नींबू को कपड़े से पोंछ लेना है, ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। नहीं तो आप इसको पंखे के नीचे भी रख सकते हैं तो अच्छे से पानी सूख जाएगा। और इसके बाद देखिए मैंने अच्छे से सभी नींबुओं को साफ़ कर लिया है दोस्तों। और अब चलिए नींबू को हमको काट लेना है। तो नींबू आप, आपको जब भी लेना है ना तो पतले छिलके वाला नींबू लेना है। तो देखिए मैंने बिल्कुल पतले छिलके वाला नींबू लिया है। और नींबू को हमको इस तरह से काट लेना है। अगर छोटा है तो आप दो पीस करिएगा और बड़ा है तो यहाँ पे चार पीस कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चार पीस में काट रही हूँ और जितना भी बाहर से ये बीज दिखता है उतना बीज आपको यहाँ से निकाल लेना है। तो जब ये अगर बीज नहीं निकालते हैं तो खाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम देता है और जो अंदर रह जाएगा वो बाद में निकल जाएगा। तो चलिए इस तरह से हमको बीज निकाल लेना है जो पीस मैंने काटे हैं। और हम फिर से एक नींबू और यहाँ से काट लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक, एक नींबू के बीज निकाल दिए हैं और दूसरा भी हम यहाँ पे इसी तरह से काट लेना है हमको। तो ये नींबू बहुत ही ज़्यादा रसीले हैं। तो मैंने दूसरा नींबू भी काट लिया है यहाँ पे और इसका भी दोस्तों हमको इसी तरह से बीज निकाल लेना है। तो जितना बीज ऊपर निकलेगा उतना ही हम निकाल लेंगे और इसको प्रेस करके नहीं निकालना है। तो मैंने सभी इसी तरह से दोस्तों निकाल करके ये तैयार कर लिए हैं। तो देख सकते हैं मैंने सभी नींबू एक जैसे सेम काट लिए हैं और सभी बीज मैंने निकाल दिए हैं। तो इतने बीज यहाँ पे निकले, इनको हटा करके हमको फेंक देना है। और यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया है, इंडक्शन पे रखा है। यहाँ पे एक चम्मच हमको तेल डाल देना है। तो तेल यहाँ पे आप सरसों का ही लीजिएगा।
और इसके बाद गर्म होने के बाद दोस्तों जो मैंने नींबू रखा है काट करके, उन नींबुओं को हमको यहाँ पे डाल देना है। क्योंकि इस समय धूप की प्रॉब्लम है, धूप नहीं निकलती है तो आप इस तरह से स्टैंड बना सकते हैं। तो ये पंद्रह से बीस मिनट में ये अचार बन करके तैयार हो जाता है। और यहाँ पे मैंने कुकर में डाल करके इसको अच्छे से दोस्तों कर देना है मिक्स। वैसे तो अक्सर ये धूप में रख के बनाया जाता है और धूप नहीं निकलती तो आप इस तरह से बना सकते हैं। ये भी बहुत ईजी तरीका है बनाने का। तो बस मैंने यहाँ पे इसको मिक्स कर दिया है। मिक्स करके कुकर को बंद कर देते हैं और दोस्तों बंद करके एक विसिल यहाँ पे हम मीडियम आंच पे ले लेंगे। और चलिए तब तक इसके लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए मैंने एक छोटी चम्मच यहाँ पे सौंफ ली है। अगर बड़ी चम्मच लेना है तो आधी लेना है और उतना ही मैंने जीरा ले लिया है और एक ही चम्मच मैंने छोटी यहाँ पे अजवाइन ले ली है और यहाँ पे 10 से 12 काली मिर्च ले ली है और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर हमको हल्के से रोस्ट कर लेना है ताकि ये गर्म हो जाए। तो जब हम पीसें तो आसानी से पिसे, बस इसका कलर चेंज नहीं होने देना है। तो यहाँ पे दोस्तों ये गर्म होके तैयार हो गई, तो इसको ठंडा होने रख देते हैं। और यहाँ पे चलिए हम कुकर को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे एक विसिल आ चुकी है, तो देखेंगे नींबू हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है यहाँ पे और ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है देखिए। और इसमें बहुत सारा इसमें पानी छोड़ दिया है, तो जितना लेमन जूस था सभी इसमें निकल आया है और ये नींबू भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। बस चलिए अब यहाँ पे मैंने मसाला भी दरदरा सा कूट करके तैयार कर लिया है। और इसके बाद चलिए हम चलते हैं गैस के पास। यहाँ पे मैंने रख ली है कढ़ाई। यहाँ पे कोई भी कढ़ाई आप ले सकते हैं, केवल अल्मोनियम की नहीं लीजिएगा। इसके बाद मैंने कढ़ाई को गर्म करके और जो नींबू मैंने रखे हैं बॉईल करके, वो सभी नींबू इसमें हम डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पे सभी नींबू दोस्तों डाल दिए हैं और डालने के बाद इसको हल्का सा हमको मिक्स कर लेना है और इसको हमको पकने देना है। अब क्या करना है, अब इसमें हमको डालनी है चीनी। तो एक किलो अगर मैंने नींबू लिया है तो यहाँ पे आधा किलो हमको चीनी लेनी है और चीनी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और चीनी को बढ़िया सा मेल्ट होने देते हैं हम यहाँ पे। तो बस बहुत ही जल्दी से ये मेल्ट हो जाएगी, इसमें पानी वगैरह डालने की आपको ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। तो देखिए चीनी यहाँ पे मेल्ट हो चुकी है और बिल्कुल इसका जो रसा जूस होता है ना बिल्कुल पतला हो गया है। तो चलिए अब इसमें मसाले कुछ ऐड करते हैं। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे छोटी एक चम्मच ले लिया है रेड चिली पाउडर और छोटी सी एक चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इसके बाद जाएगा आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला और जो मसाला मैंने पीसा था वन एंड हाफ यानी डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे पिसा हुआ मसाला डाल दिया। तो पूरा नहीं डालिएगा, ज़्यादा हो जाता है। और यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने काला नमक, थोड़ी सी यहाँ पे कलौंजी यानी मंगरेल, और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने रेगुलर नमक डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे हींग डाली है। तो हींग थोड़ी सी ज़्यादा पड़ेगी इसमें।
और बस इसको अच्छे से हमको पकने देना है। तो दोस्तों इसको पका लेंगे जब तक, क्योंकि इसका जो जूस यानी रसा होता है अच्छे से थिक नहीं हो जाएगा तब तक इसको हम पकाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे कलर कितना अच्छा सा एकदम बेहतरीन कलर इसका आ चुका है। तो बस कुछ देर तक और इसको हमको पकाना है। तो बहुत ही जल्दी, मैंने बोला बिल्कुल 10 मिनट में ये 10 से 20 मिनट में ये अचार बिल्कुल कंप्लीट बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे हम पकने देते हैं। तो जितना पकेगा उतना ही कलर इसका एकदम डार्क आता जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए शहद की जैसी चाशनी एकदम चिपचिपी हो गई है। तो बस यहाँ पे इतना ही हमको इसको पकाना है। तो दोस्तों देखिए अच्छे से इसमें, तो जब ठंडा हो जाएगा ना तो इसकी जो चाशनी है ग्रेवी और थिक हो जाएगी। तो बस यहाँ पे करना क्या, गैस को बंद कर देना है हमको। और यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा ठंडा करके सर्व कर लिया है। तो देखिए चाशनी हमारी कितनी थिक हो गई है। तो ये हमारा ज़बरदस्त अचार बन करके दोस्तों तैयार हो गया है। तो अचार मुरब्बा भी नींबू को बोल सकते हैं इसको। तो ये खट्टे मीठे स्वाद में हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। इसको आप पूड़ी पराठे से एंजॉय करिएगा। और रेसिपी हमारी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर बिल्कुल करना ना भूलिएगा और SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.